अलो प्रेंट्स वेल्कम टो माई चनल ओपिस अफ दिश्टी जोज महीर भंज बारी पदा में बड़ी विकन सी निकल कर आ रही है और देखते हैं वीडियो में आगा बढ़ने से फ़हले प्लीज मेरे चनल को सस्क्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए देखते जो ग्रेड ट्रिपल आई स्टेनग्राफर के लिए 25,500 रहेगा to 81,100 रहेगा खूल आपका पद चार है और सेलरे आमीन के लिए आपका 21,700 सेलरी रहेगा 69,100 रहेगा सेलरी पॉस्ट है तो उसके लिए क्या-क्या eligibility criteria है वो हम देख लेते हैं आपका eligibility criteria यह है कि आपको 18-32 ब आप EME standard में उड़िया आपका qualification EME standard उड़िया में आप pass होना चाहिए और good character आपका candidate शाल good character आपका होना चाहिए और good health भी होना चाहिए physically आप fit and fine होना चाहिए और qualification जो है आपका junior clerk copyist के लिए the candidate shall have passed at least plus two examinations conducted by council आपका जो plus two pass आपका होना चाहिए junior clerk copyist के लिए plus diploma and computer application आपका qualification होना चाहिए और great triple iis tenographer के लिए आपका plus two pass with आपका diploma and computer application होना चाहिए और आपका the candidate shall process minimum speed आपका 80 speed watt per shorthand and 40 watt in type in type writing per minute होना चाहिए आपका और IME in के लिए आपका जो post है salad IME in के लिए the candidate shall have passed matriculation examination और equivalent आपको matric pass होना चाहिए आमिन के लिए the candidates shall have passed the revenue inspector training आपका अगर revenue inspector training past certificate है तो आप eligible रहोगे आपका 100 रप्या का जालान देना होगा एक्जामिनेशन फिच और रिटेन एक्जाम सेस्ट सिलेक्शन होगा आपलाइंग लास्ट डेट 25 जबिस दस उनिस सटर डे 5 पियम एपलाइं करने का अंतिमति थिया है क्या है लागो